Dock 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 का जब नाउन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है तो Dock का अर्थ होता है बंदरगाह। बंदरगाह जहाँ पर यानी जहाज आकर रुकते हैं, जो समुद्री जहाज आकर जहाँ रुकते हैं उसको भी Dock कहते हैं, उसको हिंदी में बंदरगाह कहा जाता है। इसके अलावा Dock का मतलब होता है कटघरा, जहाज घाट या गोदी। इसके अलावा जब वर्ब के रूप में Dock का इस्तेमाल किया जाता है तो इसका अर्थ होता है घटाना, यानी कि किसी चीज़ को कम कर देना, संक्षिप्त करना, छोटा करना या बाल छोटा करना या कमी करना, यानी कि किसी चीज़ में कमी करना, कटौती करना। इसको इन एग्जाम्पल सेंटेंसेस से और अच्छे से समझ लेते हैं। A crowd was waiting at the dock to greet him. A crowd मतलब कि एक भीड़, वॉज वेटिंग मतलब कि इंतज़ार कर रही थी या खड़ी थी, एट द Dock मतलब कि बंदरगाह पर, टू ग्रीट हिम मतलब उसका स्वागत करने के लिए। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ कि बंदरगाह पर उसका स्वागत करने के लिए भीड़ खड़ी थी या भीड़ लगी हुई थी। He threatens to dock her fee. He threatens मतलब कि वह धमकी देता है, टू Dock मतलब कि कम करने की या कटौती करने की, हर फी मतलब उसकी फीस में या उसकी फीस को। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ कि वह उसकी फीस काटने की धमकी देता है या उसकी फीस में कटौती करने की धमकी देता है।
अपनी इंग्लिश को बेहतर करने के लिए ऐसी ही हज़ारों वीडियोस आप चैनल के होम पेज पर जाकर देख सकते हैं और आने वाली ऐसी ही वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।